नमस्कार, फोर साइड्स टीवी में मैं आशुतोष आपका स्वागत करता हूं। बिग बॉस 18 में दर्शकों को नॉन-स्टॉप ड्रामा मिल रहा है। शो को आए हुए अभी 2 हफ्ते से भी कम समय हुआ है और घर के सदस्यों ने एक दूसरे से लड़ना और गाली देना शुरू कर दिया है। नए प्रोमो में रजत दलाल और विवियन डिसेना को दिखाया गया है, जो एक बार फिर से लड़ाई में पड़ गए हैं। वहीं चाहत पांडे भी टूट जाती हैं। आइए बताते हैं आखिर क्या माजरा है।
बिग बॉस 18 के पहले प्रोमो में चाहत पांडे कंटेस्टेंट से कहती हैं कि वो अपने लिए खाना बना रही हैं। जैसे ही वो बर्तन को गैस के ऊपर रखती हैं, चूम दरांग कहती हैं खाना नहीं बनेगा और बर्तन हटा देती हैं। वो चाहत को ओवन का इस्तेमाल करने से रोकने की भी कोशिश करती हैं। जैसे ही चुम दरांग ने उन्हें रोका, रजत दलाल और शहजादा धामी आए और बर्तन ले गए। चुम दरांग चाहत पांडे के साथ इस बात को लेकर उलझ जाती हैं। सारा अरफीन खान आती हैं और उन्हें पकड़ लेती हैं, जबकि वो चिल्लाती और रोती हैं। एक प्रोमो में रजत दलाल और विवियन डिसेना के बीच बहस होती दिखाई गई है। इसकी शुरुआत में विवियन कहते हैं, इस घर में सर्वाइवल रोकेगा कोई तो मैं आगे आऊंगा। फिर वो कहते हैं कि उन्होंने ओवन भी लगा लिया है और उन्हें कोई नहीं रोक सकता। रजत जवाब में कहते हैं, आप जला के दिखाओ तो। रजत दलाल आके कहते हैं, बहुत कुछ रोका जा सकता है विवियन डिसेना। विवियन डिसेना ने उन्हें बाद में चुनौती दी, रोक के दिखा चल। पिछले कुछ दिनों से चाहत पांडे घर के अंदर हर कंटेस्टेंट के निशाने पर हैं। अभी 2 दिन पहले ही उनकी विवियन डिसेना से बहस हुई थी। आमतौर पर लड़ाई के दौरान कोई भी उनका पक्ष नहीं लेता। वहीं रजत दलाल का विवियन डिसेना से भी कई मुद्दों को लेकर झगड़ा हो गया, लेकिन उन्होंने तुरंत सुलझा लिया।
खास खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए 4 sides TV.